हाँ तो बच्चों, जो आज की हमारी शीट है, हम हमारी शीट डिस्कस कर लेते हैं। देखो इसमें सबसे पहले एरर्स दिए हैं, कुछ एरर स्पॉटिंग ही है तो एरर स्पॉट करते हैं। देखो फर्स्ट सेंटेंस क्या कहता है, फर्स्ट सेंटेंस कहता है the decision by a British district जज to block the extradition of Julian Assange on the grounds of his mental health are a temporary setback to America's effort. देखो लास्ट वीडियो में हमने किया था कि हमें क्या करना होता है, सब्जेक्ट ढूंढो और वर्ब ढूंढो। सबसे बेसिक एरर यही है। इसके अंदर मुझे दा एक आर्टिकल दिखा, आर्टिकल दिखते ही मेरे दिमाग में आया कि भाई आर्टिकल के बाद नाउन आता है, तो जो डिसीजन था वो एक नाउन था, और डिसीजन नाउन था तो डिसीजन इस सेंटेंस का सब्जेक्ट भी बन सकता था, बिल्कुल बन सकता था। तो the decision by a British district जज, देखो बाय तो एक प्रेपोजिशन ही थी और प्रेपोजिशन के बाद कभी भी सब्जेक्ट नहीं आता, हमने क्लासेस में सीखा है। तो ये बच, जो बचा बाय ए ब्रिटिश डिस्ट्रिक्ट जज, ये तो सब्जेक्ट नहीं हो सकता था, यानी डिसीजन सब्जेक्ट था। टू ब्लॉक, टू ब्लॉक देखो टू प्लस वी वन थी। द एक्स्ट्राडिशन, एक्स्ट्राडिशन देखो एक्स्ट्राडिशन क्या होता है, एक्स्ट्राडिशन क्या होता है, एक्स्ट्राडिशन होता है जब किसी आरोपी का प्रत्यारोपण किया जाता है। मान लो कोई व्यक्ति है जो यहाँ से क्राइम करके दूसरे देश में जाकर छिप गया, शरण ले ली, उस चीज़ को जब वो देश वापस हमें सौंपता है उसे एक्स्ट्राडिशन कहते हैं। जैसे विजय माल्या निकल गया, ये वही चीज़ है एक्स्ट्राडिशन। वर्ड को याद करने की बात अगर आती है तो मैंने वर्ड को कैसे याद किया था भाई, वर्ड को याद करने का बहुत ही आसान सा तरीका है। देखो वर्ड को आपने कैसे याद किया, मैंने देखा ये है एक्स्ट्रा, कह रहा है कि भाई तुम्हारे पास, तुम्हारे देश में तो ये व्यक्ति एक्स्ट्रा ही है और इसके पीछे लगा डिशन, यानी डी डिशन से बना दे दो, तो कह रहे तुम्हारे पास तो ये एक्स्ट्रा ही है तो ये हमें दे दो। तो एक्स्ट्राडिशन का मतलब ही क्या होता है, किसी भागे हुए आरोपी का प्रत्यारोपण करना। तो यहाँ एक्स्ट्राडिशन किस चीज़ का काम करता है, नाउन का काम कर रहा है। क्यों नाउन का काम कर रहा है भाई, क्योंकि इसके सामने दा है और दा के बाद नाउन आना चाहिए। अगर इसी की मुझे वर्ब बनानी हो तो वर्ब बनती है एक्स्ट्रा डाइट, ये बनती है इसी की वर्ब, ठीक है। तो ये क्या कहता है, ऑफ जूलियन एसेंज। अब जूलियन एसेंज किसी का नाम है, क्यों पता चला नाम है, कैसे पता चला, क्योंकि इसका फर्स्ट वर्ड कैपिटल था, जिसका भी फर्स्ट लेटर कैपिटल हो वो नाम होता है। तो the decision by a British district जज to block the extradition of Julian Assange on the grounds of his mental health are a temporary setback to America's effort. देखो आपने क्या किया, सबसे पहले सब्जेक्ट ढूंढा, सेंटेंस का सब्जेक्ट ढूंढा, सब्जेक्ट हमें मिल गया था डिसीजन, और हमें डिसीजन जैसे ही दिख गया तो हमने वर्ब देखी, वर्ब मुझे मिली आर।
तो डिसीजन सिंगुलर है या प्लूरल है? डिसीजन सिंगुलर है। इसका प्लूरल जब होता जब इसके पीछे एस लग के डिसीजंस बना देता। तो डिसीजंस के लिए तो आर आता, लेकिन डिसीजन के लिए क्या आना चाहिए था? डिसीजन के लिए आर नहीं आना चाहिए था, डिसीजन के लिए इज आना चाहिए था। तो यहाँ किस पार्ट में एरर हो गया? लास्ट पार्ट में एरर हो गया, करेक्शन हो जाती। The decision by British district जज to block the extradition of Julian Assange on the grounds of his mental health is a temporary setback to America's efforts. चलो नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ चलते हैं। जज वेनेसा, जज वेनेसा बैरिट्सर, जज Vanessa Baraitser said the mental condition of Mister Assange is such that it would be oppressive to extraditing him to the US. देखो फिर से इस सेंटेंस को देखते हैं। वेनेसा बैरिस्टर क्या था? एक नाम था क्योंकि कैपिटल था। सेड एक अलग वर्ब थी। द मेंटल कंडीशन, द फिर से आर्टिकल था, मेंटल फिर एडजेक्टिव लगा दिया, कंडीशन फिर नाउन लगा दिया, ऑफ प्रेपोजिशन थी, ये फिर से नाम आ गया मिस्टर एसेंज इज, यहाँ एक वर्ब दिखी इज, यानी जज ने क्या कहा कि उसकी mental condition is such that it would be oppressive. Oppressive क्या होता है? देखो दोस्तों, ऑप्रेसिव का मतलब क्या होता है? यहाँ से एक वो क्या है भाई, ऑप्रेसिव। ऑप्रेसिव का मतलब होता है पूरे दमनकारी नीति, यानी जब कोई राजा है वो किसी की नहीं सुनता, एक दमनकारी नीति से एक अत्याचारी तरीके से काम करता है, तो उस चीज़ को क्या कहते हैं आप? ऑप्रेसिव कहते हैं। बिल्कुल ही मतलब टफ रूल है उस सिटी का। तो ये क्या कह रहा है, अगर इस मिस्टर एसेंज को अपन ने एक्स्ट्राडाइट कर दिया, भाई उनके देश में वापस भेज दिया, तो ये गलत होगा, एक दमनकारी नीति होगी, क्योंकि उसकी मानसिक स्थिति अभी ठीक नहीं है। यहाँ एरर क्या था? एरर तो देखते ही मिल गया। अपन ने अपनी क्लासेस में बहुत बार सीखा है कि टू के बाद वी वन आती है, ना कि V one plus I N G. To के बाद वी वन आनी थी और यहाँ तो V one plus I N G थी, तो कैसे करेक्ट करें? इसके पीछे से आई एन जी हटा के यहाँ सिर्फ और सिर्फ वी वन लगा देते तो क्या करेक्शन हो जाती? टू प्लस में एक्स्ट्रा डाइट, यानी वी वन लगा देते तो हमारा सेंटेंस करेक्ट हो जाता। यानी यहाँ भी लास्ट पार्ट में ही एरर था। चलो थर्ड सेंटेंस को देखते हैं। The Justice Department also claims that he had conspired with the hackers for obtaining classified information. देखो मैंने बोल ही दिया आंसर, फॉर ऑब्टेनिंग। अपन ने अपनी क्लासेस में बहुत बार सीखा है कि प्रेपोजिशन के बाद, ये एक प्रेपोजिशन थी, प्रेपोजिशन के बाद जब भी कभी वर्ब आएगी तो वर्ब कैसी आती है? आईएनजी फॉर्म में आती है। लेकिन ऑब्टेन वर्ब कैसी फॉर्म में थी? वी वन में थी, इसलिए ये एरर था। इसको करेक्ट करने के लिए क्या करना पड़ता? इसको करेक्ट करने के लिए इसी के पीछे आईएनजी लगा देते, फॉर ऑब्टेनिंग। अब ये करेक्ट हो जाता क्योंकि प्रेपोजिशन के बाद ऑब्जेक्टिव केस चाहिए और ऑब्जेक्टिव केस तभी बनता है जब V one plus I N G आ जाए, जिससे कि वो जीरंड का काम कर जाती है। तो बस अभी के लिए इतना याद रखो, प्रेपोजिशन के बाद जब भी कभी वर्ब आएगी तो वो कैसी फॉर्म में आएगी? वो आईएनजी फॉर्म में आएगी। आ जाओ आप फोर्थ सेंटेंस देखते हैं। These were the incident which the US had swept under the carpet. यहाँ दो चीज़ें सीखने को मिली।
देखो सबसे पहले तो मैंने कल भी आपको बताया था कि दीज होता है एक एडजेक्टिव, लेकिन यहाँ दीज सेंटेंस का सब्जेक्ट बन रहा है। तो दीज जब सब्जेक्ट बनता है दोस्तों तो यही दीज प्रोनाउन का काम भी करता है। यानी कल आपने सीखा था कि जो दीज है वो एडजेक्टिव है, these boys, these pencils, these chairs, these notebooks. लेकिन जब भी कभी दीज सेंटेंस का सब्जेक्ट बन जाए, यानी उसके बाद कोई और नाउन नहीं आए, तो वो प्रोनाउन का काम करता है। यहाँ ये प्रोनाउन का काम कर गया, हाँ जी चलो प्रोनाउन का काम कर गया। वर क्या थी? वर, वर इस सेंटेंस में एक वर्ब थी। अब अपन ने अपनी क्लास में ये भी सीखा है कि जब भी इज एम आर या वॉज वर कभी भी मेन वर्ब बन जाए तो उस सेंटेंस में ऑब्जेक्ट नहीं आता, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट आता है। सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट आएगा तो दीज का सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट क्या होगा? देखो दीज ना एक प्लूरल थिंग थी, दीज ये नहीं कह सकता कि एक ही चीज़ थी, दीज में एक से ज़्यादा चीज़ें थी, कम से कम दो तो थी थी, दो से ज़्यादा कितनी भी हो सकती थी। यानी दीज का प्लूरल, दीज का जो सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनेगा वो भी कैसा बनना चाहिए? वो भी प्लूरल बनना चाहिए। और अपन ने देख लिया भाई वर वर्ब भी आई वो भी प्लूरल थी। तो द इंसिडेंट, द तो एक आर्टिकल था, इंसिडेंट की अगर मैं बात करूं दोस्तों तो क्या इंसिडेंट प्लूरल था? नहीं, इंसिडेंट तो सिंगुलर था। इंसिडेंट के पीछे एस लगा दिया तो क्या बन गया? इंसिडेंट्स। अब ये प्लूरल बन गया, सेंटेंस बिल्कुल करेक्ट हो जाता। These were the incidents which the US had swept under the carpet, यानी इंसिडेंट की बजाय क्या आना था? इंसिडेंट्स आना था। चलो नेक्स्ट, अच्छा इसमें एक चीज़ और सीखनी थी हमें, स्वेप्ट अंडर दी कारपेट। देखो ये एक ईडियम होती है, कई बार एग्जाम में आपको देखने को मिल जाएगी। स्वेप्ट अंडर दी कारपेट का मतलब क्या होता है, इसे कैसे याद करो? जो हमारे घर में कारपेट होता है, हम उसके नीचे अगर कोई चीज़ छुपा दे तो वो चीज़ छुप गई ना, अब उसे कोई देख तो नहीं सकता। तो इस स्वेप्ट अंडर दी कारपेट का मतलब ही होता है to keep something, to keep something secret. भाई किसी चीज़ को आप छुपा रहे हो, टू कीप समथिंग सीक्रेट। अब वो कोई भी हो सकती है, किसी चीज़ का रीज़न भी हो सकती है या कोई डिसीजन भी हो सकती है। तो ये क्या कह रहा है कि इस तरह के जो इंसिडेंट्स थे ना, उन्हें यूएसए आज तक छुपा लेता था, लोगों के या मीडिया के सामने नहीं आ पाते थे। चलो सिक्स सेंटेंस को देखते हैं। The long history of Hindu Muslim ties in the subcontinent are may are marred by grotesque violence fuelled by myths, rumours and prejudice. देखो सेंटेंस का सब्जेक्ट ढूंढो, आपने पहले भी सीखा था एरर ढूंढने के लिए सिर्फ एक ही काम करना है, वो काम क्या है, सेंटेंस का आपको सब्जेक्ट ढूंढना है। तो इसका सब्जेक्ट क्या मिला मुझे, दा तो एक आर्टिकल था और हिस्ट्री एक नाउन था, हाँ हिस्ट्री एक नाउन है, और लॉन्ग क्या था, एक एडजेक्टिव था।
लॉन्ग क्या था, एक एडजेक्टिव था, ठीक है। तो हिस्ट्री ही इस सेंटेंस का क्या बनी, सब्जेक्ट बनी। हिस्ट्री ही इस सेंटेंस का क्या बन गई दोस्तों, सब्जेक्ट बन गई। तो ये कह रहे हैं कि जो लॉन्ग हिस्ट्री है ना हिंदू मुस्लिम टाइज की, जो एकता है, इतने सालों से रह रहे हैं इन द सब कॉन्टिनेंट, इस एरिया में, आर मेयर्ड बाय, यानी इस वर्ब का मतलब क्या होता है मेयर्ड बाय का, इसका मतलब होता है टू स्पॉइल समथिंग, किसी चीज़ को ख़राब कर देना या डैमेज कर देना, ठीक है। मैंने कैसे याद किया था भाई, जब याद, याद किया था, मैंने याद किया था, मेरे को इसके अंदर दिख गया था मार, मार दिख गया था इसके अंदर। हाँ भाई बिल्कुल, इसके अंदर हमें क्या वर्ड दिख रहा है, मार। और स्कूल में कहते थे भाई बच्चों को मारते हैं ना तो बच्चा बिगड़ जाता है, यानी बच्चा पूरी तरह ही स्पॉइल हो जाता है, इन बच्चों को मारना नहीं चाहिए। तो इस मार से मैंने लिंक किया था टू स्पॉइल। तो ये क्या कह रहे हैं, हिस्ट्री जो है वो स्पॉइल हो रही है बाय ग्रोटेस्क्यू वॉयलेंस। ग्रोटेस्क्यू वॉयलेंस क्या होती है, बहुत ही अनप्लीजेंट सिचुएशन, बहुत ही बुरी तरीके से वॉयलेंस हो रही है। फ्यूल्ड बाय, फ्यूल्ड बाय का मतलब होता है जैसे आप एक अपनी लैंग्वेज में नहीं कहते कि किस वजह से हवा दे रहा है, यानी फ्यूल्ड बाय मिथ्स, जो अफवाहें फैल रही है उसकी वजह से हिंसा हो रही है। Fuelled by myths, rumours and prejudice. देखो प्रेजुडाइज क्या होता है, एक प्रेजुडाइज होता है, एक वर्ड यहाँ से सीखने को मिला प्रेजुडाइज। प्रेजुडाइज होता है जजमेंट हो वो भी पार्शियल तरीके से, पार्शियली किसी चीज़ को जज करना। मैंने इस वर्ड को कैसे याद किया था जब तैयारी करते थे हम, मैंने इस वर्ड को देखा प्रेजुडाइज। देखो प्री होता है ना एग्जाम में, पहले प्री क्लियर करते हो, और इस प्रेजुडाइज से मैंने बनाया था जजमेंट। तो मैंने इसको कैसे रिलेट किया कि भाई पहले ही उसकी जजमेंट बना ली, प्री पहले होता है और जजमेंट बाद में, यानी प्रेजुडाइज यानी पहले ही उसकी जजमेंट बना ली, अब जो फैसला आएगा वो पार्शियलिटी के साथ आएगा, पार्शियल फैसला आएगा, पूरा भेदभाव तरीक भेदभावपूर्ण फैसला करेंगे। तो इस तरीके से मैंने याद करा था। एरर की अगर बात कर लें हम तो हिस्ट्री, हिस्ट्री एक सिंगुलर नाउन थी, क्यों भाई इतिहास, इसके पीछे एस तो लगा ही नहीं, तो जब हिस्ट्री एक सिंगुलर नाउन थी तो वो वर्ब भी सिंगुलर लेती, लेकिन इसने वर्ब कैसी ली, आर, तो दो, तो फिर क्या the long history is, are को किससे रिप्लेस कर देंगे, इससे रिप्लेस कर देते, सेंटेंस करेक्ट हो जाता। चलो सेवन्थ की तरफ चलते हैं। The prevalence of cow vigilant violence and anti conversion laws in recent years standing testimony to the worsening of inter religious ties. देखो सबसे पहले तो एक वर्ड देखने को मिला वो प्रीवेलेंस। प्रीवेलेंस, प्रीवेलेंस। देखो प्रीवेलेंस का मतलब क्या होता है, अभी ये वर्ड आपको न्यूज़पेपर में बहुत देखने को मिलेगा। प्रीवेलेंस का मतलब होता है जो चीज़ अब प्रचलन में है, जो चीज़ चल रही है, ठीक है, उस चीज़ को कहते हैं प्रीवेलेंस। कैसे याद करो इस वर्ड को, अभी कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन की बात चल रही है तो वो प्रीवेलेंस यानी वो चीज़ बहुत ज़्यादा चर्चा में है, जो चीज़ अभी चलन में है। ये कह रहे हैं the prevalence of cow vigilant. देखो विजिलेंट क्या होता है, देखो विजिलेंट को कैसे याद करा, विजिलेंस डिपार्टमेंट होता है, विजिलेंस डिपार्टमेंट होता है, तो विजिलेंस डिपार्टमेंट होता है वो क्या करता है भाई, अपने आप ही कहीं जाए रेड कराए, कोई अफसर वगैरह गड़बड़ तो नहीं करा, चेक कराए। यानी ये क्या होता है विजिलेंट में, विजिलेंट को ऐसे याद करो कि इसमें कुछ लोग होते हैं, a group of people, a group of people जिनको किसी ने अपॉइंट नहीं किया, सेल्फ अपॉइंटेड, वो खुद ही अपॉइंट कर रहे हैं अपने आप को, किसी और ने उनको हायर नहीं किया, वो खुद ही उस चीज़ को अपॉइंट कर रहे हैं और कोई कुछ गलत कर रहा है तो उसे सज़ा दे रहे हैं। तो ये बेसिकली क्या कहना चाह रहा था कि आजकल क्या हो रहा है, जो गोरक्षा दल वाले लोग हैं या फिर एंटी कन्वर्जन लॉज हैं, उनसे जो घटनाएँ हो रही हैं वो स्टैंडिंग टेस्टिमनी, टेस्टिमनी, अब देखो इस सेंटेंस में टेस्टिमनी एक वर्ड और सीखने को मिल गया। टेस्टिमनी क्या होता है, जब भी आप अटेस्ट करवाते हैं तो उस चीज़ को भी टेस्टिमनी जैसा ही बोला जाता है, यानी एक सेल्फ डिक्लेरेशन, एक सेल्फ डिक्लेरेशन है, यानी कुछ चीज़ डिक्लेयर हो रही है या ओपनली किसी चीज़ को एक्नॉलेज किया जा रहा है, किसी चीज़ को एक्सेप्ट किया जा रहा है। तो ये कह रहा है जो आजकल ये प्रचलन चल गया ना कि जो गोरक्षक हैं या फिर जो एंटी कन्वर्जन लॉज बन रहे हैं कुछ सालों में, ये एक चीज़ डिक्लेयर कर रही है कि जो इंटर रिलीजियस टाइज़ है ना, यानी कि जो दूसरे धर्म के लोगों में टाइज़ है भाई, हिंदू मुस्लिम के बीच में जो संबंध है वो ख़राब हो रहे हैं, वर्सनिंग इन चीज़ों से। जो एडिटर है वो ये बात कहना चाह रहा है। चलिए ये तो इसकी सेंस हो गई, लेकिन एक बार ना आप इसमें वर्ब ढूंढते हैं जल्दी जल्दी। इसमें वर्ब देखो क्या थी, दा वर्ब थी नहीं, दा तो ना आर्टिकल था, प्रिविलेंस एक नाउन था, ऑफ प्रपोजिशन थी, काउ विजिलेंट वॉयलेंस ये भी नहीं था भाई, वॉयलेंस भी आनी थी, एंड एंटी कन्वर्जन लॉज ये, ये भी नाउन था, ये भी नाउन था, ये भी नाउन। इन रिसेंट ईयर्स, इन एक प्रपोजिशन और रिसेंट ईयर्स when का आंसर थी, यानी एडवर्ब थी। तो इसमें वर्ब कहाँ आई, स्टैंडिंग, स्टैंडिंग वर्ब थी। देखो verb V one plus I N G without helping verb कभी भी वर्ब का काम नहीं करती। Standing testimony, testimony to the, testimony फिर से नाउन था, टू फिर से प्रपोजिशन थी, द आर्टिकल था, वर्सनिंग यहाँ फिर से नाउन की तरह बिहेव कर रहा था, ऑफ प्रपोजिशन थी, इंटर रिलीजियस एक एडजेक्टिव था और टाइज नाउन था। यानी दोस्तों इस सेंटेंस के अंदर वर्ब ही नहीं आई, और वर्ब नहीं आई तो वर्ब आनी तो सबसे ज़रूरी थी, बिना वर्ब के सेंटेंस बनता कैसे, यानी इस स्टैंडिंग को वर्ब बनाना पड़ेगा। इस स्टैंडिंग को क्या बनाना पड़ेगा दोस्तों, वर्ब बनाना पड़ेगा। तो स्टैंडिंग की जगह मैं क्या लगा देता, stands, the prevalence stands testimony. देखो जो प्रीवेलेंस है वो क्या करिए, stands testimony, prevalence of cow vigilant violence and anti conversion laws. तो यहाँ क्या बन जाती है हमारी सब्जेक्ट, सब्जेक्ट बन जाता प्रीवेलेंस और वर्ब्स लगा देते स्टैंड्स, क्योंकि यहाँ वर्ब ही नहीं आई। ठीक है, the prevalence of cow vigilant violence and anti conversion laws in the recent year. ठीक है, हाँ यही है। चलो एट सेंटेंस की तरफ आते हैं। A year of restricting ourselves to the confines of four walls has made us keenly aware of our past exchanges, not only with our families and with the larger society. देखो मुझे तो देखते ही पता लग गया, मुझे यहाँ दिखा नॉट ओनली। आपको पता होना चाहिए नॉट ओनली एक कंजंक्शन होती है जिसका पेयर एंड नहीं होता, जिसका पेयर होता है बट ऑल्सो। या तो बट ऑल्सो आना चाहिए या कभी कभी बट भी आ जाता है, एंड तो किसी हालत में ही नहीं आता। कंजंक्शन होती है जो पेयर्स में कुछ यूज़ करते हैं, जैसे such that, so that, either or, neither nor, इस तरह की चीज़ें। नॉट ओनली बट ऑल्सो, ये वाली चीज़ें, यानी एंड की जगह यहाँ क्या आना चाहिए था, यहाँ बट ऑल्सो आना चाहिए था। ये इस सेंटेंस में एरर था। कंजंक्शन के पेयर के एरर भी एग्जाम में पूछे जाते हैं। चलो आ जाओ, हम करते हैं हमारी नाइन्थ सेंटेंस को देखते हैं। In a country riven with oppressive prejudices, the past year may had widened the greatest fault line in the Indian society religion. देखो देखते के साथ एरर मिल गया। मे, मे क्या था, एक मोडाल था, अपन ने पहले भी करा था। Can, could, may, might, will, would, shall, should, ये सब मोडाल थे। और मोडाल के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यानी नेचुरल फॉर्म, मोडाल के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यानी नेचुरल फॉर्म। लेकिन यहाँ क्या लगा रहा था, यहाँ लगा रहा था हेड। हेड तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म नहीं थी, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म क्या थी, हैज़, हैव। वैसे हैव थी भाई, नेचुरल फॉर्म तो हैव ही थी, हैव, हेड, हेड। तो यहाँ हेड की जगह क्या आना चाहिए था, हेड की जगह यहाँ आ सकता था हैव, और आना ही था। यानी in a country riven with oppressive prejudices the past year may had widened the greatest fault line in the Indian society religion. यहाँ एक वर्ड और देखने को मिला, देखो इसी तरह से बहुत सारी वोकैब हो जाएगी। रिवन, देखो रिवन वर्ड का क्या मतलब होता है, रिवन वर्ड का मतलब होता है स्प्लिट अपार्ट, जो चीज़ बटी हुई है, स्प्लिट अपार्ट, स्प्लिट अपार्ट। अब ये क्या कह रहे हैं, एक कंट्री ऐसी है रिवन जो पहले से ही बटी हुई है, विद ओप्रेसिव प्रेजुडिसेस, यानी कि दमनकारी फैसलों से पहले ही दबी हुई है, और पिछले एक साल में जो और फैसले आए उससे जो गैप है ना दोनों के बीच में वो बढ़ रहा है। किन के बीच में है widen the greatest fault line in the Indian society religion, जो अलग अलग धर्मों के लोगों में गैप है वो बढ़ रहा है। रिवन वर्ड को मैंने कैसे याद किया जब मैं तैयारी करता था, रिवन वर्ड को मैंने किस तरीके से याद करा, मैंने इसको रिलेट करा, लिंक बनाई इसकी रिवर। मैंने देखा कि भाई जो रिवर है ना वो आगे जाके कभी ना कभी रिवन हो जाती है, यानी दो टुकड़ों में बट जाती है। ये एक बड़ी नदी है, आगे जाके दो टुकड़ों में बट गई, तो यही रिवन का मतलब होता है स्प्लिट अपार्ट, यानी थोड़ी सी बट जाए। चलो नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ देखते हैं। Hindus and Muslim constitute the largest religious communities in India. यहाँ देखो जब एंड किसी चीज़ को जोड़ता है ना तो वो सेम चीज़ों को जोड़ता है। भाई एंड जब भी किसी चीज़ को जोड़ता है तो वो कैसी चीज़ों को जोड़ता है दोस्तों, सेम चीज़ों को जोड़ता है। यहाँ हिंदूज था, यानी हिंदू के पीछे एक एस लगा हुआ था, एक हिंदू नहीं बहुत सारे हिंदू, और यहाँ मुस्लिम, तो इसी तरीके से यहाँ भी मुस्लिम के पीछे एस लगता, क्योंकि एंड सेम चीज़ों को जोड़ता है, जैसे प्लूरल है प्लूरल के साथ जोड़ रहा है, यानी कि हिंदूज को किससे जोड़ता है, मुस्लिम्स से, तो हिंदूज एंड मुस्लिम्स। ऐसा नहीं है कि कोई एक मुस्लिम है, बहुत सारे हिंदू हैं और एक मुस्लिम, ऐसा है, इसका मतलब ऐसा निकल रहा था। लेकिन हमें क्या निकालना था कि जो हिंदूज इस देश में रहते हैं और जो मुस्लिम्स इस देश में रहते हैं, यहाँ इसलिए एस लगाना था इसके पीछे। चलो इलेवेंथ सेंटेंस की तरफ देखते हैं। Children and adults have mitigate the barriers created by socialization through everyday interactions across religious groups. ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि जो बच्चे हैं और बड़े हैं उन्होंने मिटिगेट कर दिया, जो गैप्स आ रहे हैं ना हमारे बीच में रिलीजियस ग्रुप्स में, उसको ख़त्म कर रहे हैं थोड़ा थोड़ा। देखो मिटिगेट क्या होता है दोस्तों, मिटिगेट का मतलब होता है पैसिफाई करना। पैसिफाई अब क्या होता है, किसी को शांत करना। पैसिफाई मतलब कोई व्यक्ति गुस्से में है, आपने उसको थोड़ा ठंडा कर दिया, यानी आपने क्या कर दिया, लेसन समवन्स एंगर, किसी के एंगर को कम कर सकते हो या भाई किसी के दर्द को कम कर सकते हो। यानी पैसिफाई का मतलब होता है किसी चीज़ की इंटेंसिटी को आपने कम कर दिया। मिटिगेट का भी सेम मतलब होता है। तो अपन ने सीखा हैज़ हैव हैड के बाद वर्ब की हमेशा ही हमेशा थर्ड फॉर्म आती है, लेकिन जो मिटिगेट थी वो तो सिर्फ वी वन थी, तो यहाँ क्या लगा देना था, हमें लगाना था मिटिगेटेड, वर्ब की थर्ड फॉर्म आनी थी। अब अगर बात करते हैं मिटिगेट को याद करने की, तो लिंक कैसे किया था जब मैंने तैयारी की थी, तो मैंने ऐसे लिंक किया था मिटिगेट को। भाई मान लो एक बिल्डिंग के दरवाजे पर आग लग गई, तो अब कह रहे हैं मिटिगेट की भाई गेट के ऊपर मिट्टी डाल दो, गेट के ऊपर मिट्टी डाल दोगे तो वो आग क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, यानी उस चीज़ की इंटेंसिटी डिक्रीज़ हो गई। तो यही मिटिगेट का मतलब होता है किसी चीज़ की इंटेंसिटी डिक्रीज़ करना, किसी के दर्द को कम करना या किसी की गुस्से को कम करना, किसी की पीड़ा को कम करना, यही वर्ड, इसी वर्ड का मतलब होता है मिटिगेट। चलो आ जाओ नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ। The Supreme Court's clearing the centre's plan for a bigger parliament house and central vista must be look at in a positive way. अभी आपको पता है नई पार्लियामेंट बन रही है, तो सुप्रीम कोर्ट ने परमिशन दे दी कि हाँ भाई बना लो। तो मस्ट बी लुक दिखा, मुझे मस्ट बी लुक देखते ही दिमाग में मेरे स्ट्राइक कर गया कि यार मोडाल के साथ ना, मस्ट तो एक मोडाल था, मोडाल के साथ जब भी कभी बी लगता है तो वो वर्ब की थर्ड फॉर्म साथ में लेता है। It should be done by you, वो पैसिव वॉइस है। देखो मैंने क्या बोला, it should be done by, यानी शुड भी एक मोडाल था और बी एक वी वन लगाई, क्योंकि मोडाल के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म चाहिए थी और पैसिव वॉइस में वी थ्री चाहिए, इसीलिए डन लगा दिया। He must be helped by you, एक और एग्जांपल लेकर देखते हैं, he must be help by you. अब मस्ट एक मोडाल था बी फिर से मैंने वी वन लगा दी और हेल्प्ड, यानी he must be helped by, यानी जब भी कभी मोडाल के साथ बी दिख जाए तो वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाओ, लेकिन लुक वर्ब की थर्ड फॉर्म नहीं थी, ये तो वी वन थी, तो यहाँ हम क्या लगा देंगे, इसको हटा के हम बना देंगे लुक्ड, पैसिव वॉइस में मस्ट बी लुक्ड। चलो नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ चलते हैं। There may be many counter questions on the timing of the project and their expenditure in the wake of COVID nineteen. ये कह रहे हैं कि भाई इस टाइम पे क्वेश्चन भी होंगे कि कोविड नाइन्टीन के समय में क्या हालत हो रही है हमारी इकोनॉमी की, और आप नई पार्लियामेंट पर पैसा खर्च कर रहे हो। तो देखो इस सेंटेंस में एरर कहाँ था, देखो मुझे दिखा देयर, मुझे क्या दिखा देयर, और मुझे दिखा एक्सपेंडिचर। देयर एक एडजेक्टिव था और एक्सपेंडिचर एक नाउन था, लेकिन आप ये देखो एक्सपेंडिचर ये खर्चा हो किसका रहा है, किस चीज़ का खर्चा हो रहा है, इस प्रोजेक्ट पर जो खर्चा लग रहा है, यानी ये एक्सपेंडिचर किस चीज़ के लिए आ रहा है, प्रोजेक्ट के लिए, यानी किसी नॉन लिविंग थिंग के लिए आ रहा है। तो यहाँ से एक बात सीखो, जब भी नॉन लिविंग थिंग के लिए एडजेक्टिव लगाना हो, पॉजेसिव एडजेक्टिव, तो आप देयर नहीं लगाते, हम लगाते हैं इट्स। पिछली DAILYDOSE में भी ये एरर था, इट्स का ही एरर था, क्योंकि ये एरर बनते हैं इसीलिए डाले गए हैं। तो यहाँ क्या आना चाहिए था, इट्स एक्सपेंडिचर, क्योंकि नॉन लिविंग थिंग की आप दिखा रहे थे। ठीक है, अगले सेंटेंस की तरफ चलते हैं। Doctors dealing with the head injuries ask some questions. देखो मैंने बोल ही दिया, some questions to determine if the patient is fully oriented. देखो क्या होता है, सम जो होता है ना, सम, सम एक एडजेक्टिव की तरह काम कर रहा है, और सम जब भी एडजेक्टिव की तरह काम करता है तो उसके पीछे जो भी नाउन आता है, उसके पीछे जो भी नाउन आता है वो कैसा आता है, वो प्लूरल नाउन आता है, वो प्लूरल नाउन आता है। Some boys, some questions, some problems, some issues, some people, some pages, some books, यानी सम के बाद जब भी कभी आप नाउन लगाएंगे तो वो नाउन कैसा आना चाहिए, वो प्लूरल आना चाहिए। तो यहाँ क्वेश्चन नहीं, यहाँ आना था क्वेश्चंस। ठीक है, यहाँ आना था क्वेश्चंस। इसके अलावा एक और वर्ड मुझे दिख गया, ओरिएंटेड। देखो ओरिएंटेड का मैं मतलब बता देता हूँ। If the patient is fully oriented, oriented का मतलब होता है कि भाई यहाँ ओरिएंटेड किस सेंस में काम कर रहा है, यहाँ ओरिएंटेड काम कर रहा है कि भाई वो पूरा होश में है भी क्या नहीं। ओरिएंटेड का मतलब वैसे तो होता है एक झुकाव की इस तरफ ओरिएंटेड है, जैसे कि आप क्लोज टेस्ट पढ़ते हैं, स्टोरी पढ़ते हैं, तो कई बार बोलते हैं कि स्टोरी किस तरफ ओरिएंटेड थी, वो कैब के वो कैब देखते हुए बनाई गई थी या ग्रामर। तो ओरिएंटेड का मतलब होता है कि भाई अब कैसे, वैसे ओरिएंटेड का मतलब एक स्वभाव भी कह दिया जाता है, यूज़ मत करना लैंग्वेज में, लेकिन जब यूज़ किया जाता है तो स्वभाव की तरह भी होता है। The patient is fully oriented, भाई पूरा होश में तो है, ये कहना चाह रहा है डॉक्टर कि भाई जब भी किसी की हेड इंजरी होती है ना तो डॉक्टर उससे कुछ टेढ़े मेढ़े क्वेश्चन पूछता है, सिंपल से क्वेश्चन पूछता है, भाई आपका नाम क्या है, कहाँ से आए हो, क्या करते हो, कहाँ रहते हो, क्या खाया, देखने के लिए कि वो बंदा होश में है या अब नॉर्मल बातें कर रहा है। तो यहाँ सम क्वेश्चन नहीं, क्या आना था, सम क्वेश्चंस। चलो फिफ्टीन सेंटेंस देखते हैं। It is the question to which don't know is definitely a abnormal response. फिर से मुझे दिख गया एरर। देखो कल भी आपा ने किया था, एबनॉर्मल को बोलते के साथ कैसी साउंड आई, एबनॉर्मल को बोलते के साथ कॉन्सोनेंट साउंड आई, एबनॉर्मल को बोलते के साथ कैसी साउंड आ रही थी, कॉन्सोनेंट। देखो एबनॉर्मल ए, ए की साउंड आई, यानी साउंड आ रही थी वोवल साउंड, और वोवल साउंड आती है तो आर्टिकल हमेशा एन लगता है। एन ऑनेस्ट पर्सन, जैसे कि मैंने बोला एन ऑनेस्ट पर्सन यानी ओ, यानी यहाँ क्या लगाया था एबनॉर्मल, यानी ए की बजाय आना था एन, एन एबनॉर्मल रिस्पॉन्स। चलो एवरी को देखते हैं। Every Indian have an opinion on the reservation. देखो ईच और एवरी कल भी बताया था, ईच और एवरी हमेशा ही हमेशा सिंगुलर वर्ब लेते हैं क्योंकि हर एक की बात करते हैं, ईच पर्सन एवरी पर्सन। मैं कह दूं DAILYDOSE किस किस को करके आनी है तो ईच ऑफ यू, आप हर एक को करके आनी है। और एवरी डे यानी हर रोज, यानी ईच और एवरी सिंगुलर वर्ब लेते हैं। और यहाँ तो वैसे भी देख लेते हैं एवरी इंडियन, हर एक भारतीय की बात कर रहा था, तो वो वर्ब भी कैसी लेंगे, सिंगुलर ही तो लेंगे। जब हर व्यक्ति की पर्सनली बात की जाए तो वर्ब सिंगुलर, यानी every Indian has an opinion on the reservation. चलो नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ चलते हैं। The court in the meanwhile has ordered the Delhi authority, the court in the meanwhile has ordered the Delhi Development Authority not to took any precipitate measure in connection with the Dhobi Ghat. तो कोर्ट ने क्या कहा है भाई दिल्ली डेवलपमेंट अथॉरिटी को कि कोई ऐसा स्टेप मत लेना इन कनेक्शन विद धोबी घाट। देखो हमें सेंस से क्या लेना, हमें तो देखते ही एरर मिल गया। टू टुक अपन ने देखा था टू प्लस वी वन, तो यहाँ टू प्लस वी वन लगानी थी, लेकिन वर्ब क्या होती है V one, take, take took taken, यही तो इसकी तीन फॉर्म होती है, टेक टुक और टेकन, यानी ये वी टू होती है और ये वी थ्री होती है। तो यहाँ वर्ब कैसी आनी थी, यहाँ वर्ब आनी थी वी वन टू टेक। चलो आ जाओ आगे। The court direction came while hearing a petition by Muslim Kasar Vikas Sangathan seeking direction to DDA not to demolish the Batla House Dhobi Ghat at Okhla here. देखो सेंटेंस में ना देखते के साथ कुछ पता लगा मुझे। कोर्ट डायरेक्शन पता है क्या होता? कोर्ट डायरेक्शन होता है कोर्ट की डायरेक्शन की भाई कोर्ट किस तरफ है, कोर्ट लेफ्ट में है, कोर्ट राइट में है, नॉर्थ में है, साउथ में। लेकिन कोर्ट डायरेक्शन यहाँ वो सेंस नहीं देता, यहाँ देता है कोर्ट्स डायरेक्शन। अपोस्ट्रोफे एस लगाना था, क्यों लगाना था भाई कोर्ट्स डायरेक्शन में अपोस्ट्रोफे एस? क्योंकि देखो सीखो इस चीज़ को, हमें पोजेशन दिखानी थी कि ये डायरेक्शन मतलब निर्देश था या ना कि दिशा की। भाई ये निर्देश, ये गाइडलाइंस जो थी, गाइडलाइंस जो थी ये किसने दी थी? ये कोर्ट ने दी थी। तो कोर्ट डायरेक्शन नहीं, कोर्ट्स डायरेक्शन। आपने सीखा है ना, अपोस्ट्रोफे के आगे भी नाउन पीछे भी नाउन, आगे वाला नाउन एडजेक्टिव की तरह बिहेव करता है और पीछे वाला नाउन सब्जेक्ट की तरह काम कर जाता है। तो कोर्ट्स डायरेक्शन यानी कोर्ट ने जो निर्देश दिए, डायरेक्शन यानी निर्देश, गाइडलाइंस किसने दी? कोर्ट ने दी। तो यहाँ अपोस्ट्रोफी एस लगाना था। चलो 19 सेंटेंस एक बार देखते हैं। Here are some tips to successful crack the exam. देखो क्या करना है आपको, एग्जाम क्रैक करना है, यानी क्रैक के लिए सक्सेसफुल वर्ड आया, ये शायद कल भी किया था हमने। सक्सेसफुल पर्सन होता है, ठीक है, सक्सेसफुल बिजनेस होता है, सक्सेसफुल ह्यूमन होता है, यानी सक्सेसफुल डिसीजन भी होता है, यानी सक्सेसफुल तो एक एडजेक्टिव की तरह काम करता है दोस्तों। सक्सेसफुल किसकी तरह काम करता है? सक्सेसफुल तो एक एडजेक्टिव की तरह काम करता है। और हमें क्रैक तो वर्ब थी, यानी वर्ब को क्वालिफाई करने के लिए एडवर्ब चाहिए ना कि एडजेक्टिव। इसीलिए यहाँ सक्सेसफुल की बजाय हम क्या लगाते? सक्सेसफुली, इसके पीछे एल वाई, यानी सक्सेसफुली। यहाँ क्या लगा देते? सक्सेसफुली क्रैक दी एग्जाम, क्योंकि क्रैक को क्वालिफाई, वर्ब को क्वालिफाई एडवर्ब करती है और एडवर्ब वो होती है जिसके पीछे एल वाई आ जाए, इसीलिए सक्सेसफुली आता। चलो 20 सेंटेंस को देखते हैं। The incident of a group of man killing the endangered river dolphin in Uttar Pradesh making one wonder whether we have forgotten our seventh fundamental right. देखो मुझे क्या मिला, देखते ही मुझे पता लग गया कि द एक आर्टिकल था, इंसिडेंट एक नाउन था, of a group of man क्या था, प्रीपोजिशन थी, प्रीपोजिशन के बाद ऑब्जेक्ट आता था, यानी इसको काट दो क्योंकि सबसे पहले सब्जेक्ट और वर्ब ही पहचानेंगे। किलिंग, किलिंग तो क्या थी, V one plus I N G without helping verb का काम नहीं करती, यानी ये भी वर्ब नहीं थी। The endangered river, the article cut गया, एंडेंजर्ड एडजेक्टिव था, रिवर फिर से नाउन लगा दो, यहाँ एडजेक्टिव की तरह काम कर रही थी। वैसे डॉल्फिन भी एक नाउन था, इन प्रेपोजिशन थी, प्रेपोजिशन के बाद ऑब्जेक्ट यानी उत्तर प्रदेश भी कट गया। तो इस इंसिडेंट के लिए वर्ब ही नहीं आई, यहाँ लगा दी making, making V one plus I N G थी जो विदाउट हेल्पिंग वर्ब, वर्ब का काम ही नहीं करती। तो इस इंसिडेंट के लिए क्या वर्ब आती, यहाँ आती made. The incident made one wonder whether we have forgotten our seventh fundamental duty. भाई जो सेवन्थ फंडामेंटल ड्यूटी यही थी कि शायद हम हमारे वन्य जीवों और इनकी रक्षा करेंगे। तो कुछ लड़कों ने क्या किया, नदी में से निकाल के डॉल्फिन को मार ही दिया। तो ये कह रहे हैं कि उस हादसे ने हमें ये सोचने पर मजबूर कर दिया, एकदम अचंभे में डाल दिया कि भाई क्या हम हमारी सातवीं फंडामेंटल ड्यूटी को भूल गए। तो इस इंसिडेंट के लिए वर्ब चाहिए थी और वो वर्ब बनी मेड, क्योंकि making V one plus I N G without helping verb verb का काम नहीं करती थी।
नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ चलते हैं दोस्तों। The tiger could have come from the adjacent Bandipur और Nagarhole tiger reserve in Karnataka after crossing the Kabani's river. इसके अंदर कोई एरर मुझे नहीं दिखा। जब भी कोई एरर नहीं दिखे एक बार पोस्टमार्टम जरूर करा करो। द आर्टिकल हो गया, tiger noun, could modal, have natural form, come came come फिर से V three, have plus V three from preposition, the फिर से article, adjacent adjective, Bandipur noun और से जुड़ रहे हैं ये भी नाउन, टाइगर रिजर्व्स ये भी नहीं था, in preposition, Karnataka noun, after preposition, crossing the Kabani river. हाँ कोई गलती नहीं थी, सेंटेंस बिल्कुल ओके था। नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं आपा। नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं आपका। कल भी आपने ये सेंटेंस किया ही था। द सिक्योरिटी एजेंसी सक्सेसफुली डिफ्यूज्ड, बिल्कुल सही बात है, सिक्योरिटी एजेंसीज ने डिफ्यूज किया उसको कैसे, सक्सेसफुली, ये सेंटेंस बिल्कुल करेक्ट है। The security agency successfully defuse the locally made improvised explosive device the police said. ये जानबूझ के इसके अंदर डाला गया था ताकि कल की एक्सप्लेनेशन आपने देखी भी है कि नहीं पता चले। नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं। Mister Rajinikanth should realised the pull he has among the people. देखो शुड देखते ही पता लग गया modal, can could may might will would shall should, और मोडाल के बाद वी वन यानी रियलाइज्ड नहीं, क्या आनी थी, वी वन आती क्या, realise. Mister Rajinikanth should realise the pull he has among the people. देखो इस चीज़ का क्या मतलब होता है, the pull he has among the people, pull he has among the people, इस चीज़ का मतलब होता है कि पब्लिक के अंदर जो उसका क्रेज है, जो उसकी कमांड है पब्लिक के ऊपर। भाई अभी रजनीकांत जो थे राजनीति में आने की चर्चाएं चल रही थी लेकिन आए नहीं, इसीलिए ऑथर कह रहे हैं कि एक बार वो अपनी ताकत तो पहचाने कि लोगों के ऊपर वो कितना प्रभाव रखते हैं। ठीक है, नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ चलते हैं। There were no clash with the farmers. अपन ने फिर देख लिया देयर किसका आंसर था, वेयर का। मैं कहता हूँ वेयर, आप कहोगे सर देयर, यानी वेयर का आंसर था देयर, और वेयर का आंसर होती है एडवर्ब, यानी ये देयर क्या थी, ये तो एडवर्ब थी, और वर इस सेंटेंस की मेन वर्ब थी। हमने हमारी क्लासेस में बहुत अच्छे से सीखा कि is am are was were जब भी कभी मेन वर्ब बन जाए तो सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट आता है। देयर वर नो क्लैश, अब वर्ब वर एक प्लूरल वर्ब थी तो इसके लिए कॉम्प्लीमेंट भी कैसा आना चाहिए था, प्लूरल आना चाहिए था, और प्लूरल में नो क्लैश नहीं, क्लैश तो सिंगुलर था, इसको बना देते क्लैशेस, इसको बना देते क्लैशेस। समझ रहे हो बात, क्यों यहाँ क्लैशेस बनाया, क्योंकि वर एक प्लूरल वर्ब थी, इसका कॉम्प्लीमेंट भी प्लूरल चाहिए था, इसीलिए इस नाउन के पीछे एस लगा के इसको प्लूरल बनाया। There were no clashes with farmers. Next sentence जो है हमारा, नेक्स्ट सेंटेंस कहता है the deceased labour was identified as Mahendra Mali. Deceased labour was identified as Mahendra Mali. देखो डिसीज लेबर नहीं होता, डिसीज तो एक तो वो वाली डिसीज होती है जो बंदा बीमार हो जाता है, और ये डिसीज का मतलब होता है मृत। यहाँ मैंने देखा यार कि दा एक आर्टिकल था, आर्टिकल के बाद हमेशा नाउन, नाउन आ गया, तो बीच में क्या आना चाहिए था, एक एडजेक्टिव आना चाहिए था। इसीलिए यहाँ एडजेक्टिव बनाने के लिए मैंने क्या बनाया, मैंने इसे बना दिया द डिसीज्ड। ये डिसीज्ड एक एडजेक्टिव होता है, ठीक है। द डिसीज्ड लेबर, क्योंकि इस लेबर को क्वालिफाई करने के लिए एक एडजेक्टिव चाहिए था, इसीलिए इसके पीछे डी लगा के इसे एडजेक्टिव की तरह बिहेव करवा दिया। The deceased labour was identified as Mahendra Mali. तो ये थे हमारे आज के एरर्स, ये थे हमारे क्या एरर स्पॉटिंग। फटाफट से देखते हैं, एक स्टोरी भी डाली गई है, फटाफट इस स्टोरी को पढ़ते हैं। द मिसिंग फर्नीचर, देखो कहानी पढ़ते हैं। There was once an old lady, she meets with an accident and loses, loses her eyesight. एक ओल्ड लेडी थी जिसका एक्सीडेंट हो गया और उसकी आंख की रोशनी चली गई। She becomes very upset and calls in the most qualified surgeon in town to treat her. वो बहुत ज़्यादा निराश हुई और जो शहर में सबसे अच्छा सर्जन था उसने उसे बुलाया। She promises to pay a large amount of fees to the surgeon if he is able to restore her eyesight. उसने कहा कि भाई पैसे की परवाह मत कर, आँख ठीक कर और देख। तो वो सर्जन आने लग गया। The surgeon visits the old lady every day and give her some medicine. Surgeon daily आता और कुछ दवाइयाँ देता। He takes advantage of the two facts that she is blind and can not see anything. उसने दो चीज़ों का फ़ायदा उठाया, उसने देखा कि वो तो कुछ देख नहीं पा रही, तो he start stealing pieces of expensive furniture from the house. उसके घर से ना वो फर्नीचर चुराने लग गया। यहाँ एक चीज़ सीखने वाली ये मिली कि जो फर्नीचर है वो कभी भी प्लूरल नहीं बनाया जाएगा, इसके पीछे एस नहीं लगेगा, ये अपने आप ही क्या है, एक तरह से प्लूरल है। भाई फर्नीचर के अंदर सारी चीज़ें आ गई, सोफ़ा भी आ गया, डाइनिंग टेबल भी आ गई, आपकी टेबल भी आ गई। जब भी इसको कुछ आइटम्स दिखाने होंगे तो हम कहेंगे ए पीस ऑफ फर्नीचर। आ जाओ। He takes away one piece every day, हर रोज एक पीस अपने घर ले जाता। For this purpose he delays the cure, इस कारण से वो उसके इलाज में देरी करने लगा। Delays the cure. When he takes away all the furniture from her house, जब वो सारा सामान ले गया, he restore the eyesight of the lady, उसने उसकी आंख ठीक कर दी। When he ask for the fees, जब उसने फीस के लिए पूछा, the old lady refuses to pay him, उस लेडी ने मना कर दिया कि कोई पैसे नहीं देती। She says, उसने कहा, that her eyesight is not yet fully restored, कि भाई अभी तक तो ठीक ही नहीं हुई। येट का मतलब होता है अभी तक। जैसे मैं बोल दूं I have not submitted my assignment yet. मैं एक और सेंटेंस बोलता हूँ, I have not submitted my assignment yet, या मैं बोल दूं I have not visited Goa yet, भाई मैं अभी तक गोवा गया ही नहीं। येट का मतलब होता है अभी तक, ठीक है।
तो ये कहते हैं the surgeon disagree, surgeon disagree कर गया कि नहीं ठीक हो गई। द लेडी प्लेनली रिप्लाइज, लेडी ने सीधा सीधा जवाब दिया that she is not able to see the furniture in the house, कि भाई मेरे घर में जो सामान था मुझे वो नहीं दिख रहा। विच मीन्स, इसका मतलब है that her eyesight has not been restored, इसका मतलब अभी तक मेरी आंखें ठीक नहीं हुई। The doctor feels ashamed, doctor शर्मिंदा महसूस करने लगा and quietly leaves the house, शर्मिंदा महसूस करने लगा और चुपचाप घर से चला गया। मोरल होता है God watches our every action, भाई कोई और देखे ना देखे भगवान हमारे सारे कर्म देखते हैं। तो इसमें क्या करना था बेसिकली, इस स्टोरी को अपन ने पढ़ा, एक सेंस डेवलप हुई। अब आपा को ये फिलर्स भरने थे विदाउट ऑप्शन, ताकि हमें पता लगे कहाँ क्या पार्ट ऑफ स्पीच आनी थी। इससे काफ़ी अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी। चलो देखते हैं। देखो क्या कहता है, an old lady becomes blind, old lady blinds, an old lady becomes blind, ठीक है। अब दोबारा नहीं लिखूंगा lady calls in a doctor, क्योंकि नाउन की रिपीटिशन को रोकने के लिए प्रोनाउन आता है, और यहाँ कॉल्स एक वर्ब थी, यानी यहाँ कोई सब्जेक्ट चाहिए था। सब्जेक्ट या तो नाउन बनता या सब्जेक्ट प्रोनाउन बनता, और नाउन तो पहले आ चुका, रिपीट नहीं करूँगा, इसीलिए प्रोनाउन लगाया मैंने क्या, शी। तो यहाँ क्या आना था, यहाँ आना था she calls in a doctor. आगे फिर से शी एग्रीज, फिर से वर्ब थी, सब्जेक्ट चाहिए था, नाउन पहले आ चुका था, रिपीटिशन रोकनी थी, इसीलिए शी फिर से लगा दिया। An old lady becomes blind, she calls in a doctor, she agrees to pay large fees if cure. अब देखो नेक्स्ट सेंटेंस कहता है डॉक्टर कम्स डेली। डेली आपा ने किया ही था, एडवर्ब का काम कर रही थी, कम्स यहाँ वर्ब का काम कर रही थी, और डॉक्टर नाउन का, तो आएगा क्या? देखो जब फिलर दे दिया, कुछ भरना है तो नाउन के लिए आर्टिकल आता है, बिल्कुल आता है, तो आपा कहेंगे the doctor, the doctor comes daily. Dash start stealing one piece of furniture daily. अब देखो फिर से डॉक्टर को रिपीट नहीं करूंगा, स्टार्ट्स फिर से वर्ब आ गई, वर्ब को सब्जेक्ट चाहिए था, सब्जेक्ट नाउन या प्रोनाउन बनता, डॉक्टर की रिपीटिशन रोकने के लिए मैंने ही प्रोनाउन लगा दिया, यानी he start stealing one piece of furniture daily. Next sentence को देखो, डैश डिलेज दी क्योर। अब फिर से डिलेज फिर से एक वर्ब थी, कौन डिले कर रहा था, ही। इस वर्ब को कौन कर रहा था, he. He delays the cure, at last cure her. देखो एक कॉन्ट्राडिक्शन मिल रही है कि डिले तो कर रहा था लेकिन आखिर में इलाज कर दिया, तो यहाँ क्या लगाता मैं, यहाँ लगाता but. He delays the cure but at last cure her. But ना एक कॉन्ट्राडिक्शन की सेंस देता है, ठीक है, कि भाई बट ऐसा ही सेंस देता है कि मैं चला गया था लेकिन वो मिला नहीं था, यानी बट एक कॉन्ट्राडिक्शन की सेंस देता है, इसीलिए यहाँ बट लगाया। मैं कह दूँ he is, he is honest but lazy, मैंने कह दिया he is honest but lazy, यानी कॉन्ट्राडिक्शन है। अब मैं बोल दूँ She is hard working, वो हार्ड वर्किंग तो थी बट रोग, रोग का मतलब होता है डिसऑनेस्ट पर्सन, यानी बट एक कॉन्ट्राडिक्शन की सेंस देता है। कहाँ थे हम? Start stealing one piece of furniture daily, he delays the cure but at last cure her, he demands his fees. अब उसने इलाज कर दिया और वो अपनी फीस मांगता है। क्या मांगता है वो? अपनी फीस। He demands his fees. क्यों? सब्जेक्ट चाहिए था, डिमांड एक वर्ब थी, प्रोनाउन को सब्जेक्ट बना दिए। He demand his fees, the lady refuses to pay. अब यहाँ मेरी मर्जी, यहाँ पर बट लगा देते हैं। वो फीस मांगता है लेकिन लेडी ने मना कर दिया। But lady refuses to pay saying cure is not complete. हमने सीखा था ना अभी येट, अभी तक तो ये काम हुआ ही नहीं। I have not visited Goa yet, I have not submitted my fees yet, I have not submitted my assignments yet, यानी अभी तक ये काम हुआ ही नहीं। तो आगे क्या कहता है? Doctor objects lady says. Doctor क्या करता है? ऑब्जेक्ट्स करता है कि भाई नहीं ऐसे क्यों कह रहे हो। लेडी कहती है, lady says sight not restored as she can not see all her furniture. कहाँ? In the house. In the house. वो कहती है भाई अभी तो ठीक हुई नहीं, घर में फर्नीचर है ही नहीं, इन द हाउस. दिए हमें इन्हें करना है जल्दी जल्दी। तो देखो under the weather, under the weather का मतलब होता है नॉट वेल, कि बंदा ठीक नहीं है, मतलब बीमार है। इसको याद कैसे करें, सीधी सी बात है यार। अंडर दी वेदर, वेदर यानी मौसम, आप कह देते हैं ना भाई मौसम की चपेट में आ गया, अंडर मतलब उसकी चपेट में, किसकी वेदर, तो बंदा क्या है, नॉट वेल है। क्या करें, I am feeling under the weather, यानी इसकी तबीयत ठीक नहीं है। नेक्स्ट सेंटेंस आ जाता है, the ball is in your court. देखो इसको कैसे याद करते हैं कि भाई अब डिसीजन आपके हाथ में है, इस चीज़ का मतलब ये होता है now it's your turn to take a decision. The ball is in your court कैसे याद रखे भाई, दो बंदे फुटबॉल खेल रहे हैं, एक यहाँ एक यहाँ, अब बॉल इसके कोर्ट में है तो इसकी बारी है ना, जो करना है इसे करना है, ये तो कर चुका, इसीलिए कहते हैं कि ball is in your court मतलब अब निर्णय तुम्हारे हाथ में है। I have explain the topic, now the ball is in your court. Next idiom आती थी स्पिल द बीन। देखो स्पिल द बीन क्या होता है, स्पिल द बीन होता है to unintentionally, unintentionally, unintentionally reveal a plan, reveal a plan या फिर सीक्रेट, मतलब आप उस चीज़ को बताना नहीं चाहते थे लेकिन गलती से आपके मुंह से निकल गई, यानी अनइंटेंशनली रिवील ए प्लान और a secret. Spill the bean. I was planning a surprise for my mother but my sister spilled the beans. तो दोस्तों ये थी हमारी आज की DAILYDOSE 2 की एक्सप्लेनेशन। अगर इससे रिलेटेड कोई डाउट्स हैं तो कमेंट सेक्शन में पोस्ट कीजिए, इसे शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, और अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। इसी तरह से डेली डोजेज आपको मिलती रहेंगी। Thank you friends.